Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम पढ़ेंगे Class 4 की EVS Workbook Chapter 5 Anita and the Honeybees. तो इसे पढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से NCERT the mind को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो चलिए बच्चों Workbook बनाते हैं, लेकिन उससे पहले समरी ऑफ द लेसन यानी कि छोटा सा समरी है उसे हम देख लेते हैं। ठीक है, तो देखिए समरी में क्या है कि Anita Kushwaha lives in Bochaha village in Bihar with her family. तो Anita कुशवाहा जो वो बोचाहा विलेज में रहती थी जो कि बिहार में है और अपने फैमिली के साथ वो रहती थी। She studies in college, teaches children and keeps honeybees. तो वो क्या करती थी, कॉलेज में वो पढ़ाई करती थी और वो बच्चों को भी पढ़ाती थी और वो हनी बीज भी रखती थी, पालती थी। उसके बाद देखिए Anita's parents did not like the idea of girls going to school. तो Anita के जो पेरेंट्स थे उन्हें अच्छा नहीं लगता था, उन्हें पसंद नहीं था कि लड़कियां जो है ना वो स्कूल जाए। उसके बाद village village teachers explained the importance of study to Anita's parents. तो देखिए एक विलेज में टीचर थी जिसने कि एक्सप्लेन किया जो पढ़ाई का जो महत्व है, जो इम्पोर्टेंस है उसे बताया, Anita के जो पेरेंट्स हैं उन्हें बताया। They agreed to send Anita to school. उसके बाद वो क्या हुए, एग्री हो गए Anita को स्कूल भेजने के लिए। उसके बाद देखिए Anita learn to ride a motorcycle. और उसके बाद जो है ना Anita ने मोटरसाइकिल भी चलाना सीखा। उसके बाद देखिए फिर क्या हुआ कि Anita joined a course of bee keeping and started her business of bee keeping. तो उसके बाद Anita ने बी कीपिंग का कोर्स भी किया और वो अपना बिजनेस भी स्टार्ट की बी कीपिंग का, वो भी मधुमक्खियाँ पालने लगी। फिर देखिए she had to face many problems but with her with her mother's support the she managed her studies and work both. उसके बाद क्या हुआ, Anita को जो है ना बहुत सारे प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ा, लेकिन उसकी माँ जो है ना वो उसको सपोर्ट की, वो हर चीज़ मैनेज की। उसके बाद वो अपने काम भी देखती थी, वो पढ़ाई भी करती थी। Anita जो है ना वो अपना काम भी करती थी, पढ़ाई भी करती थी, दोनों मैनेज करके वो चलती थी। उसके बाद फिर देखिए कि Anita now know what she wants to do. अब Anita जो है ना वो जानती थी कि उसे क्या करना है। Anita wants to become a wholesaler so that she can help the village people to get the right price of their honey.
उसके बाद जो है ना Anita होलसेलर बनना चाहती थी, क्योंकि वो इसलिए बनना चाहती थी क्योंकि वो अपने विलेज के जो अपने गांव के लोगों का वो अच्छे से अच्छे प्राइस में वो हनी दे सके, ठीक है, इसलिए वो होलसेलर बनना चाहती थी। उसके बाद देखिए every beehive has three types of bees, queen bee, worker bees and male bees. तो देखिए हर बीहाइव में क्या होता है, तीन तरह के बीज होते हैं, ठीक है, तीन तरह की मधुमक्खियाँ होती है। एक तो होती है क्वीन बी और दूसरा होता है वर्कर बीज और तीसरा कौन सा होता है, male bees. They all perform different roles, और ये सारे क्या होते हैं, सारे जो परफॉर्म करते हैं वो डिफरेंट रोल होता है, यानी कि हर किसी का अलग अलग रोल होता है। Ants, termites and wasps also live together like bees. तो देखिए एंट्स, टर्माइट्स एंड वेस्प्स जो है ना, ये सारे जो है ना ये लाइक बी के तरह ही ये लोग साथ साथ रहते हैं। उसके बाद ये देखिए समरी हो गया। अब देखिए आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। अब देखिए वेयर did Anita live, तो Anita कहाँ रहती थी, तो कहाँ रहती थी, Anita live in Bochaha village in Muzaffarpur district in Bihar. तो वो कहाँ रहती थी, बोचाहा विलेज में रहती थी जो कि बिहार में है, मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट में है वो। उसके बाद देखिए why she did not go to the school earlier, तो देखिए वो स्कूल पहले क्यों नहीं जाती थी, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, her parents did not like the idea of girls इसको गोइंग टू स्कूल। तो क्या था, उसके पेरेंट्स को अच्छा नहीं था, पसंद नहीं था कि लड़कियां जो है ना वो स्कूल जाए। उसके बाद how did her parents agree to send her to school, उसके बाद उसके पेरेंट्स कैसे एग्री हुए कि उसे स्कूल जाने दिया। तो देखिए one of the teacher of Anita's village explain to her parents why it is important to study. Teacher told them that education is free up to class 8. तो ये देखिए क्या हुआ कि एक टीचर थी जो उसके विलेज में आई थी, तो वो एक्सप्लेन की Anita के जो पेरेंट्स हैं ना उसे उन्हें अच्छे से बताया कि ये पढ़ाई जो है ना, ये पढ़ाई कितना इम्पोर्टेंस है, इसका इम्पोर्टेंस कितना ज़्यादा है, कितना ज़्यादा वैल्यू है। उसने बताया कि ये जो है ना एजुकेशन बिल्कुल फ्री है, क्लास 8 तक बिल्कुल फ्री है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये सारी चीज़ जो है ना उन्हें समझाया, तो वो एग्री हो गए और उसके बाद वो Anita को स्कूल भेजने लगे। उसके बाद देखिए how did Anita manage her problem of money.
तो Anita कैसे आ, आ, मतलब प्रॉब्लम, मनी प्रॉब्लम जो है ना वो कैसे मैनेज की? तो Anita started teaching youngers girls. उसके बाद क्या हुआ, Anita ने टीचिंग करना स्टार्ट कर दिया, छोटे बच्चों को, छोटे लड़कियों को वो पढ़ाना स्टार्ट किया, छोटे बच्चों को, ठीक है। उसके बाद देखिए फिर है क्वेश्चन कि how did her mother help her so that she could get more time to study. तो देखिए उसके बाद है कि Anita की जो मदर थी वो कैसे हेल्प करती थी कि ताकि वो अपना जो है ना ज़्यादा से ज़्यादा समय वो पढ़ाई में दे सके, तो किस तरह से वो उसका हेल्प करती थी। तो देखिए her mother do all the household works. तो उसके बाद क्या करती थी वो, कैसे हेल्प करती थी कि वो घर का जितना भी काम होता था वो सारे काम कर लेती थी। तो इस तरह से Anita को ज़्यादा से ज़्यादा समय मिल जाता था पढ़ाई के लिए। उसके बाद देखिए when do the honey bees lay their eggs. तो देखिए इसमें क्या होता है कि इसमें पूछा जा रहा है कि हनी बीज जो है ना वो अंडे कब देती है। तो फ्रॉम अक्टूबर टू दिसंबर, तो अक्टूबर से दिसंबर के बीच में जो है ये अंडे देती है। उसके बाद है कि what happen to Anita when she was still learning about bee keeping. तो देखिए Anita के साथ क्या हुआ क्या कि Anita जब उसे पता चला, जब वो बी कीपिंग के बारे में वो जानी सीखी तो क्या हुआ। तो देखिए आंसर क्या लिखेंगे कि Anita learned many things but he had not enough money to keep her own bees. तो Anita ने बहुत कुछ सीखा लेकिन Anita के पास बहुत ज़्यादा पैसे नहीं थे कि वो अपना खुद का बिजनेस, खुद का बीज वो रख सके, ठीक है। उसके बाद देखिए फिर क्वेश्चन है कि how do Anita's parents help in bee keeping when she goes to college. तो देखिए इसमें कहा जा रहा है कि Anita जब कॉलेज चली जाती थी तो उसके पेरेंट्स उसे कैसे बी कीपिंग में कैसे हेल्प करते थे, तो कैसे करते थे। तो देखिए Anita's mother prepared syrup for the bees. तो Anita की मदर जो है ना वो क्या करती थी, सिरप तैयार कर देती थी बी के लिए। उसके बाद देखिए Anita's father looks after the bees and take the honey out of the boxes. और क्या करते थे, Anita के जो फादर थे वो उनका देखभाल करते थे और जो है बॉक्सेस से हनी बाहर कर देते थे। तो इस तरह से वो हेल्प करते थे। उसके बाद देखिए फिर है कि fill in the blanks using the words given in the help box. अब देखिए आपको हेल्प बॉक्स से आपको वर्ड जो है ना वो आपको लेना है, यूज़ करना है इससे, और आपको फिल इन द ब्लैंक्स बनाना है। तो देखिए Anita stays in village with her parents and brothers. उसके बाद देखिए फिर सी टीचेस यंग चिल्ड्रन। उसके बाद When she was young, she used to spend all day with her goats. She asked many questions to her teachers. She told other villagers about sending their daughters to school. इसके बाद फिर देखिए क्या है कि there were many lychees trees in her area. She joined a course run by the government. Her college is 5 kilometers away from the from her village. Bees, wasps, ants and termite live in colonies. उसके बाद है कि Anita wants to become a wholesaler to help village people to get right price for their honey. तो इस तरह से इसे बनाएंगे। सारे को जो है ना हेल्प बॉक्स में दिया गया है, सारे को ये जो है ना वर्ड उसे चूज़ करके आपको इसमें लिखना है। तो इस तरह से बना लेंगे आप। और उसके बाद है फिर कि write a few lines about the difficulties which Anita had to face to do the following things and how she handled them. तो इसमें देखिए कहा जा रहा है कि Anita जो है ना वो किस तरह से बहुत सारे डिफ़िकल्टीज़ को फेस की है ना, बहुत सारा डिफ़िकल्टीज़ आया उसे उसने किस तरह से फेस किया। तो इसमें आपको कुछ लाइन लिखना है और कि, किस तरह से उसे हैंडल किया, ठीक है। तो देखिए क्या है कि a dream of going to school, तो एक सपना था उसका कि वो भी स्कूल जाए। तो Anita's parents did not like the idea of girl going to school, but one of the teacher in her village told them the importance of studying. ठीक है, इस तरह से ये वाला लिखेंगे। उसके बाद देखिए व्हेन, तो इसमें देखिए क्या हुआ, जो एक टीचर Anita ने किस तरह से उसके पेरेंट्स को पसंद नहीं था स्कूल जाना लड़कियों का, तो एक टीचर ने आके उन्हें कन्विंस किया, बताया पढ़ाई के बारे में, उसके इम्पोर्टेंस के बारे में। तो उसके बाद ये सारी चीज़ जो है ना उसे डिफ़िकल्टीज फेस करनी पड़ी, इस तरह से हैंडल किया। तो ये सारा चीज़ इसमें बताया जा रहा है। उसके बाद देखिए कि when some older boys did not like Anita teaching village children, तो देखिए इसमें जो है ना कुछ ओल्डर बॉयज़ जो बड़े बड़े लड़के थे ना, तो वो उन लोगों को पसंद नहीं था कि Anita जो है ना छोटे बच्चों को पढ़ाए। तो फिर देखिए older boys scold and scared the children not to go to Anita to study. उसके बाद जो है ना वो ओल्डर बॉयज़ जो थे ना वो बच्चों को उन्होंने डांटा, डराया, धमकाया कि वो लोग जो है Anita के घर पढ़ाई के लिए, पढ़ने के लिए नहीं जाए।
At a time childrens not go to Anita but soon they all came back to Anita. तो बहुत समय तक क्या हुआ, बच्चे उसके घर पढ़ने के लिए नहीं जाने लगे, लेकिन कुछ दिनों के बाद फिर ऐसा हुआ कि बच्चे वापस Anita के पास जाने लगे पढ़ाई करने के लिए। उसके बाद देखिए, when she learn to ride a motorcycle, जब उसने मोटरसाइकिल चलाना सीखा। उसके बाद देखिए, Anita did not tell anyone, she fell she fell down and got hurt many times. तो Anita जो है ना, वो उसने किसी को भी नहीं बताया था कि वो एक बार गिर गई थी और वो हर्ट, उसे चोट लगा था, बट she was happy, लेकिन वो खुश थी। इसके बाद देखिए, her parents had no money to send her to school. तो उसके पेरेंट्स के पास पैसे नहीं थे कि वो उसे स्कूल भेज सके। So Anita started teaching younger girls. तो उसके बाद क्या हुआ, Anita ने छोटे बच्चों को पढ़ाना स्टार्ट किया। When she was still learning bee keeping, उसके बाद देखिए क्या हुआ, जब वो बी कीपिंग का कोर्स जब करने लगी, सीख गई, तो bees would sting Anita and would got very pain. उसके बाद क्या हुआ था, तो क्या हुआ, बीज ने जो है ना Anita को काट लिया और उससे उसे बहुत दर्द होने लगा। उसके बाद देखिए, write the functions of the bees in the beehive. तो क्या करना है, बीहाइव में जो बीज का जो फंक्शन है उसे बताना है कि कौन कौन सा काम करता है, तो ये बताना है। तो देखिए बीहाइव में क्वीन बी जो होती है उसका क्या होता है काम, ले एग्स, तो वो क्या करती है, अंडे देती है। और उसके बाद जो मेल बी होता है वो क्या करता है, help queen ants to reproduce. तो वो क्या करता है, रिप्रो रिप्रोड्यूस में, प्रजनन में जो है ना वो क्वीन बी, क्वीन एंट का वो हेल्प करता है। तो देखिए इसमें क्या हो जाएगा, हेल्प क्वीन बीज, सॉरी यहाँ पे एंड्स हो गया, यहाँ पे बीज होगा, तो बीज टू रिप्रोड्यूस। तो क्या करता है, मेल बीज जो, जो होता है ना वो रिप्रोड्यूस में क्वीन बीज को हेल्प करता है। उसके बाद देखिए वर्कर बी, वर्कर बी क्या करता है, carry food to the beehive. और वर्कर बी क्या करता है, जो खाना होता है ना वो बीहाइव के लिए जो है ना वो भोजन ढूंढता है, वो लाता है, उसे कैरी करता है। तो ये काम होता है। तो सारे का फंक्शन जो होता है ना अलग अलग होता है। ये तीन तरह के जो होते हैं बीज होते हैं बीहाइव में, तो सारे का काम अलग अलग होता है। तो क्या करता है, क्वीन बी क्या करती है, ले एग्स, मेल बी क्या करता है, help queen bees to reproduce, और वर्कर बी क्या करता है, carry food to the beehive.
तो ये काम होता है। उसके बाद फिर देखिए क्या है कि given below are a few sentences on Anita becoming a bee keeper. तो देखिए इसमें नीचे जो है ना कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं जो Anita जो बी कीपर बनती है, put them in sequence by numbering them. अब इसमें क्या करना है, सीक्वेंस में लिखना है, यानी ऑर्डर में उसे नंबरिंग दे के, नंबर दे के आपको लिखना है। One has been done for you. तो यहाँ पे देखिए क्या है कि आपको सबसे पहले जब Anita जो बी कीपर जब बनती है वो, तो कैसे क्या होता है, फर्स्ट में क्या होता है वो, तो पहले तो क्या करती है वो, I join a course in bee keeping. तो ये क्या हो गया, ये वन नंबर हो गया, ठीक है। उसके बाद सेकंड में क्या होता है, तो सेकंड में होता है I collected rate five thousand by teaching children. तो ये सेकंड में हो जाता है। उसके बाद थर्ड में क्या होता है, तो थर्ड में फिर देखिए I bought two boxes for keeping bees. तो ये थर्ड में होता है कि वो जो है ना इन दो बॉक्सेस जो है ना बी कीपिंग के लिए वो खरीदती है, ठीक है। उसके बाद फोर्थ में क्या होता है फिर, तो फोर्थ में देखिए फिर क्या होता है कि I brought sugar to make the syrup for honey bees. फिर क्या करती है वो खरीदती है, शुगर खरीदती है सिरप बनाने के लिए हनी बीज के लिए। तो ये फोर्थ में होता है। उसके बाद फिफ्थ में क्या होता है, many times the bee would sting me. तो क्या होता है, बहुत बार क्या होता है उसे जो है ना काट लेती है, बी जो है ना उसे काट लेती है। तो ऐसा होता है फाइव नंबर में। उसके बाद देखिए सिक्स में क्या होता है फिर, I got twelve kilos of honey from each box. उसके बाद वो ट्वेल्व किलो जो है ना हर बॉक्स से वो हनी निकालती है। तो ये सिक्स नंबर में होता है। सेवन में क्या होता है, now I have twenty boxes. अब उसके पास ट्वेंटी बॉक्सेस होते हैं, तो ये सेवन में हो जाता है। और उसके बाद क्या होता है एट में कि I want to become a wholesaler to get the right price of honey. अब वो क्या करती है, होलसेलर बनना चाहती है ताकि वो राइट प्राइस में वो हनी दे सके। तो ये एट नंबर में होता है। तो इस तरह से ये इसे सीक्वेंस में सजाना था, तो इस तरह से आप लिख लेंगे। और उसके बाद है यहाँ पे ट्रू और false, write true for the correct statements and false for the incorrect ones. तो ये करना है। उसके बाद देखिए क्या है कि Anita's village is in Muzaffarpur district. तो क्या है कि ये ट्रू है, उसका विलेज कहाँ था, मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट में। तो education up to class five is free in the village. तो क्या होगा, ये ट्रू हो जाएगा, यानी कि एजुकेशन है ना Class 5 तक विलेज में फ्री है, यानी कि क्लास एट तक फ्री है तो फाइव तक भी फ्री है, तो ये ट्रू हो जाए, ट्रू हो जाएगा। उसके बाद है there were many mango trees in Anita's village. तो फॉल्स, मैंगो ट्री नहीं थे, कौन से ट्री थे, लीची के ट्री थे, ठीक, ठीक है।
तो ये फॉल्स हो जाएगा। उसके बाद देखिए honey bees are attracted to litchis tree, true. तो हनी बीज क्या होता है, वो लीचीज ट्री से जो है अट्रैक्टेड होता है। उसके बाद देखिए cost of each box was rate two thousand, कि हर हर बॉक्स का जो है कॉस्ट कितना था, टू थाउजेंड था, तो ये ट्रू होगा। Honey bees lay eggs from October to December, तो ट्रू। हनी बीज क्या करती है, अंडे देती है, वो अक्टूबर से दिसंबर के बीच देती है, तो ट्रू होगा। उसके बाद male bees work all day long, तो फॉल्स। तो मेल बीज क्या करता है, वो दिन भर काम नहीं करता है, तो फॉल्स हो जाएगा। Litchi trees give flowers in February, तो ट्रू। जो लीची लीची का ट्री होता है ये फरवरी में फ्लावर देता है, तो ट्रू। उसके बाद देखिए ये वाला तो हो गया। अब है एक्टिविटी पेज। तो एक्टिविटी पेज में क्या करना है, draw and colour a beehive and the three types of bees. अब देखिए आपको ड्रॉ करना है एक बीहाइव को और कलर करना है और उसमें थ्री टाइप्स ऑफ बीज, यानी कि तीन तरह के आपको बीज बनाना है, मधुमक्खियाँ बनाना है। और रिमेंबर करना, देखिए क्या है कि क्वीन बी इज़ वन, जो क्वीन बी होती है ना वो एक बीहाइव में एक एक ही होती है, वन होती है। मेल बीज आर फ्यू, और मेल बीज जो होते हैं वो कुछ होते हैं, कम ही होते हैं। Worker bees are many in numbers, और वर्कर बीज जो होते हैं, जो खाना जो कैरी करते हैं, तो वो जो होते हैं ना वो बहुत सारे होते हैं, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे आपको बीहाइव बनाना है और इसमें क्या करना है, कलर करना है। और इसमें तीन तरह के आपको, एक तो आपको बनाना है क्वीन बीज बनाना है, एक मेल भी बनाना है और वर्कर भी बनाना है। तो इस तरह से आप इसमें बना लेंगे। और उसके बाद है फ्रॉम द मार्केट. अब देखिए इसमें क्या करना है कि find out the cost of honey. अब फाइंड आपको मतलब कि आपको मार्केट तक जाना है और आपको फाइंड, आपको पता करना है हनी का cost. The cost of two hundred fifty grams of honey is rate कितना हो जाएगा, वन हंड्रेड। आप पता कीजिए और उसके बाद लिखिए। उसके बाद देखिए different brands of honey available in the market. तो हनी के जो है ना डिफरेंट ब्रांड अवेलेबल है मार्केट में, तो आपको कौन कौन सा पता है वो लिखना है आपको। तो देखिए डाबर का ब्रांड होता है, उसके बाद पतंजलि का मिलता है और बहुत सारे ब्रांड ऐसे हैं, तो आपको फाइंड करना है और उसके बाद लिखना है कि कौन कौन से ब्रांड होते हैं, तो आप यहाँ पे लिखिए। उसके बाद फिर देखिए कि write any two uses of honey. तो आपको कम से कम दो यूज़ लिखना है हनी का कि हम लोग क्या करते हैं हनी का। तो देखिए honey is used in cold and cough. तो हनी क्या होता है, कोल्ड एंड कफ होता है तो उसमें हम लोग हनी का यूज़ करते हैं। उसके बाद देखिए honey is used as sweetener, और हनी जो है ना हम लोग मीठा के लिए भी यूज़ करते हैं, स्वीटनर के लिए। तो इस तरह से बस दो यूज़ लिखना है, तो इस तरह से लिख देंगे। तो आपका ये चैप्टर जो है वो कंप्लीट हो चुका है। तो आपको कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए, और अच्छा लगा हो आपको मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरे सारे वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचते रहे। और आपको कहीं भी समझने में प्रॉब्लम हो रही हो तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.